दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको सॉल्व कराएंगे SSC CGL 2023 का इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर और आज हमारे पास है क्वेश्चन पेपर नंबर थ्री। इसके पहले मैंने आपको टू क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराए हैं। आज जो है चौदह सात दो हज़ार तेईस का शिफ्ट थ्री का जो है क्वेश्चन पेपर हम आपको सॉल्व कराएंगे। तो चलिए देखते हैं, आपको जो है वीडियो पूरा लगाना है और जो भी चीज़ आपको नहीं लगती है, आपको नहीं आती है, उसको अपनी कॉपी में आप लोग जरूर से जरूर नोट करते हुए चलेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन है आपके सामने और यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें आपको इंप्रूवमेंट करना है। चलिए देखते हैं, the frog adapts itself to live both in water and on land, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, जो आपका फ्रॉग से लेकर के इटसेल्फ है, ठीक है, इस पार्ट को आपको इम्प्रूवमेंट करना है। इस पार्ट में कुछ एरर हो सकती है, आपको उस एरर को करेक्ट करना है और ऑप्शन में करेक्ट वाला आपको दिया गया है, ठीक है। तो चलिए बताइए इसके स्थान पर क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पर तीन वर्ड होते हैं, एक होता है एडोप्ट, एक होता है अडेप्ट, एक होता है अडेप्ट, ठीक है। एडोप्ट, अडप्ट, अडेप्ट, ठीक है, ये तीन वर्ड होते हैं। मैंने आपको जो है, मैं आपको शॉर्ट वीडियो दे रहा हूँ, ठीक है, शॉर्ट्स जो आपको दे रहा हूँ यूट्यूब के, उसमें मैंने आपको इन तीनों के बारे में डिफरेंस बताया हुआ है, ठीक। तो आप लोग जो है मेरे शॉर्ट वीडियो भी जरूर देख लीजिए करें, वहाँ पर मैं आपको जो कंफ्यूजिंग वर्ड्स होते हैं उनकी स्पेलिंग मीनिंग जो है अलग अलग आपको बता रहा हूँ, ठीक। तो आप लोग शॉर्ट भी जरूर देख लीजिए, देख लिया करें, ठीक है। और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए देखते हैं इसमें क्या होगा। देखिए फ्रॉग के बारे में कहा गया है कि वो खुद को जो है क्या कर लेता है, to live both in water and on land, ठीक है, अपने आप को जो है पृथ्वी पर और पानी में दोनों जगह रहने के लिए क्या कर लेगा, अल्टर कर लेगा। अल्टर मतलब होता है बदलना, तो बदलेगा नहीं, ठीक है, खुद को बदल लेता है, ऐसा नहीं। अडेप्ट माने होता है कुशल होना, ठीक है, किसी चीज में निपुण होना, मैंने आपको सब कुछ बताया है, आप लोग एक बार जो है जाकर के शॉर्ट वाले वीडियो जरूर देख लीजिएगा। तीसरा है एडप्ट। एडप्ट माने होता है किसी चीज के अनुसार ढल जाना, ठीक है, किसी चीज के अनुसार ढल जाना। और जो पहला वहां पर लिखा है एडोप्ट, एडोप्ट मतलब होता है अपनाना, गोद लेना, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखिए ढल जाना, ठीक है, वो मतलब अपने आप को खुद से जो है पानी पर रहने के लिए और पृथ्वी पर रहने के लिए दोनों जगह के लिए खुद को ढाल लेता है, ठीक है, अपने आप को। तो ऑप्शन नंबर जो है फोर्थ यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है, एडप्ट वाला, एडप्ट आपका इसमें करेक्ट होगा, ठीक। तो आप इस तरह के कंफ्यूजिंग वर्ड ध्यान रखें और शॉर्ट वीडियो लगाते रहें, उसमें मैं आपको लगातार दे ही रहा हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का मैंने पूरा ही वीडियो आपको एक बार में ही दे दिया है, जितने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आए थे सीजीएल में सब कुछ मैंने आपको दे दिया है, तो आप उस वीडियो को भी अच्छे से जाकर के लगा लीजिए। देखिए यहाँ पर क्या होगा, a place where coins, medals और टोकन्स are made. ऐसा स्थान जहाँ पर सिक्के, मेडल और टोकन बनाए जाते हैं उसको क्या बोलते हैं, हच बोलते हैं, मोनेस्ट्री बोलते हैं, मिंट बोलते हैं, हैंगर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए हच क्या होता है? छोटे जानवरों को रखने का जो पिंजरा होता है उसको हच बोलते हैं। ये भी एग्जाम में आ चुका है वन वर्ड में, ठीक है। तो छोटे जानवरों को, मतलब ये पिंजरा हो जाता है छोटे जानवरों को रखने वाला, ठीक है। मोनेस्ट्री प्लेस वेयर मॉन्क्स या फिर नन लिव्स, ठीक है, ऐसा स्थान जहाँ पर नन रहती है, मतलब भिक्षुणी, ठीक है, उसको बोलते हैं मोनेस्ट्री, इसको मठ बोल देंगे, ठीक है। मिंट माने होता है टकसाल, जहाँ पर सिक्के मेडल ढाले जाते हैं, इसको जो है ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट हो जाएगा। और हैंगर, ठीक है, तो आपको जो है वन वर्ड वाले मैंने आपको सब कुछ बताया था। एक वर्ड होता है हैंगर, ठीक है, H A N G E R, और एक वर्ड होता है हैंगर। इन दोनों में आपको डिफरेंस बताना है क्या होगा, ठीक है, आप कमेंट करके जरूर बताएंगे। और आगे जो शॉर्ट्स हमारे आएंगे उसमें इस तरह के जो कंफ्यूजिंग वर्ड होते हैं, इस तरह के मीनिंग आपको मैं वहां पर समझाता रहूंगा, ठीक है। तो आप लोग जो है शॉर्ट्स वीडियो भी जरूर देख लीजिए करें। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसमें आपको क्या करना है, substitute the underline segment in the given sentence, ठीक है। तो ये भी है इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन, चलिए देखते हैं। सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, we all should help each other, ठीक है। तो आपको जो है ईच अदर वाला जो पार्ट है इसमें इंप्रूवमेंट करना है, ठीक है। देखिए एक वर्ड होता है ईच अदर, एक वर्ड होता है वन एनअदर, ठीक है, one another, A N O T H E R, ठीक है, one another, each other one another, ठीक है। तो इन दोनों में अंतर क्या होता है, ये दो के लिए आता है और वन एनअदर जो होता है ये दो से अधिक लोगों के लिए आता है, ठीक है। इन दोनों का मीनिंग होता है ईच अदर एक दूसरे को, ठीक है, इसका मीनिंग क्या हो जाता है, एक दूसरे को, एक दूसरे, ठीक है, इसका जो है एक दूसरे के अर्थ में प्रयोग किया जाता है। We all should help each other, मतलब हम एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, देखिए we all है, ठीक है, we all है, प्लूरल है, मतलब काफी सारे लोगों के बारे में बात की गई है। अगर दो लोग होते तो यहाँ पर दो लोगों को मेंशन कर दिया जाता, ठीक है। तो यहाँ पर ईच अदर नहीं आएगा, यहाँ पर होगा one another. Option number third इसमें भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो इस तरह के क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखें। ये आपका कौन सा चीज है, ये है आपका क्या बोलते हैं प्रोनाउन, ठीक है, रेसिप्रोकल प्रोनाउन, ये है रेसिप्रोकल प्रोनाउन, उसमें आपको पढ़ने को मिलेगा। तो आप लोग जो है इसके बारे में पूरी नॉलेज रखें। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ पर इसको देखेंगे, फिल इन द ब्लैंक्स है, the police have not yet been able to solve the case, it seems to be, ठीक है। अब यहाँ पर आपको फिल करना है, मतलब पुलिस ने अभी तक पुलिस जो है सॉल्व नहीं कर पाई है केस को, तो अब ये इस केस के बारे में आगे बताना है कि ये कैसा प्रतीत हो रहा है। सीम माने होता है प्रतीत होना, कैसा प्रतीत होता है। In a pinch, a hard nut to crack, turning over a new leaf और इन ए नटसेल, ठीक। ये सभी ईडियम्स लिखे हुए हैं, ठीक है, सभी क्या है ईडियम्स हैं। और यहाँ पर आपको करेक्ट ईडियम जो है आपको फिल करना है, ठीक है, करेक्ट ईडियम आपको यहाँ पर फिल करना है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर, देखिए इन ए पिंक का मीनिंग क्या होता है। इन ए पिंक का मतलब होता है अच्छी हालत में होना, स्वस्थ होना, बिल्कुल, ठीक है। इन ए पिंक का मतलब होता है A state of good health, मतलब अच्छी हालत में होना, अच्छी सेहत होना। अगला है हार्ड नट टू क्रैक, मतलब कोई ऐसा काम जिसको करना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो यही आपका जो है करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि उस केस को लोग सॉल्व नहीं कर पाए हैं। तो ये जो केस है कैसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि इसको सॉल्व ना कर पाए, ठीक है, मतलब सॉल्व करने में बड़ा मुश्किल है, हार्ड नट टू क्रैक है, ठीक है, ये वाला हो जाएगा इसमें option number second correct. Turn over a new leaf, turn over a new leaf का मतलब होता है नया जीवन शुरू करना, ठीक है, या फिर नई शुरुआत करना, उसको बोलते हैं turn over a new leaf. और इन ए नटसेल का मतलब होता है इन शॉर्ट, मतलब बोल देंगे संक्षेप में, ठीक है, क्या बोलेंगे इसको, बोलेंगे संक्षेप में, ठीक है, इन ए नटसेल। तो जिस भी ईडियम की मीनिंग आपको नहीं पता उसको अच्छे से यहाँ पर लिख लिए गए आप लोग। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने, और यहाँ पर आपको बताना है सिनोनिम, ठीक है, यानी कि पर्यायवाची शब्द आपको यहाँ पर बताना है। वर्ड है आपके सामने इंसीडियस, ठीक है, सिक्योर, हार्मफुल, सेफ, प्रोटेक्टेड। क्या होगा, देखिए इंसीडियस का मीनिंग क्या होता है, इंसीडियस का मीनिंग जो होता है वो होता है कपटी, छली, धोखेबाज, ठीक है, क्या होता है धोखेबाज, आप लोग लिख लीजिएगा यहाँ पर धोखेबाज, कपटी, छली, छल करने वाला, ठीक है। तो सिक्योर माने सुरक्षित, हार्मफुल नुकसानदायक, सेफ माने सुरक्षित और प्रोटेक्टेड माने भी सुरक्षित होता है। तो हमको बताना है सिनोनिम। तो इंसीडियस मतलब भी होता है धोखेबाज, छली, कपटी, और हार्मफुल का मीनिंग भी सेम होता है, ठीक, वही होता है हार्मफुल। तो जो है आपका हार्मफुल यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, करेक्ट सिनोनिम इसका बन जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इसको देखेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स है यह, और यह है पैराजम्बल, ठीक है। सेंटेंस अरेंजमेंट आपको करना है, इसमें चार ए बी सी डी आपके दिए गए हैं, इसमें से आपको सही आर्डर में सही क्रम से इन सभी को लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार ऑप्शन पर नजर मारेंगे हम लोग। ऑप्शन है हमारे पास, एक ऑप्शन सी से शुरू है, एक ए से शुरू है, एक बी से शुरू है, एक डी से शुरू है, ठीक है। यानी कि चारों ऑप्शन जो है ए बी सी डी से शुरू है। इसका मतलब ये है कि हमें ये ढूंढना है कि सबसे पहले कौन सा आएगा, ठीक है। अगर हम केवल इस पूरे पैराग्राफ में से इतना ढूंढ लें कि सबसे पहले कौन आएगा ए बी सी डी में, तो हमारा वही आंसर हो जाएगा। मान लो ए से शुरू होगा तो हम दूसरा आंसर कर देंगे, डी से शुरू होगा तो हम चौथा ऑप्शन कर देंगे। इसी तरीके से आपको इसमें करना है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर। Through a subtle analysis, subtle माने होता है सूक्ष्म, ठीक है, सिनोनिम एंटोनिम में खूब पूछा जाता है, आप ध्यान रखें। सबटल माने होता है सूक्ष्म। तो सूक्ष्म एनालिसिस के बाद या के द्वारा Wolf raises certain concern regarding discrimination against women in a male dominated society. कहा गया है कि जो मेल डोमिनेट मतलब मनुष्यों के मतलब पुरुषों के वर्चस्व वाली जो सोसाइटी है उसमें जो है महिलाओं के जो महिलाओं के साथ जो विभेद होता है, अंतर होता है, उसके बारे में यहाँ पर कंसर्न व्यक्त किया गया है, चिंताएं व्यक्त की गई, ठीक है। डिस्क्रिमिनेशन माना होता है विभेद करना, अंतर करना, ठीक है। इसमें अगले में है it's also against the need for freedom of expression in women, ठीक है। तो मुझे लगता है ये कि Also against the need for freedom of of expression in women, ठीक। तो ए के बाद मुझे लगता है बी आना चाहिए, यहाँ पर भी महिलाओं के बारे में, उत्पीड़न के बारे में बात की गई है और इसमें भी वही बात हो गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। In Shakespeare's Sister Virginia Woolf explores the plight of women in society in England during the fifteenth and sixteenth century. It is against, तो यहाँ पर इट इज से शुरू हुआ है तो ये नहीं होगा, ठीक है। इट में इट आल्सो मतलब ये भी, ठीक है, तो मतलब इसके पहले कोई बात की गई, ये वाली बात करी गई इसमें, तो इसमें जो है आपका ऑप्शन नंबर सी से शुरू करेंगे हम लोग, ठीक है। इसी में जो है इनके बारे में यहाँ पर शुरू किया गया है और इसी के बारे में पूरा यहाँ पर डिटेल में हमको दिया गया है, यानी कि हमारा जो है सी के बाद सी से शुरू होगा सेंटेंस, तो सी से यहाँ पर, ठीक है, और सी के बाद आएगा आपका ए वाला, ए के बाद आएगा डी, उसके बाद बी, ठीक। तो इस तरीके से आपको करना है यहाँ पर सी ए डी बी, तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। हमने केवल इतना फाइंड किया कि पहले कौन आएगा, पहले वाला ऑप्शन इसमें आएगा, ठीक है। तो बाकी आप लोग जो है पूरा इसको पढ़ लेना अच्छे से। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए इट से नहीं शुरू कर सकते, इसमें भी इट है, इट आल्सो मतलब इसके पहले कोई बात की गई है, किसी न किसी के लिए ये प्रोनाउन प्रयोग किया गया है, ठीक है। बाकी आपको इन दोनों में थोड़ा सा पहचानना है कौन सा आएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसमें क्या करना है आपको, आपको पैसिव वॉइस फाइंड करना है। तो काफ़ी आसान होता है पैसिव वॉइस सॉल्व करना, ठीक है। क्या करना है आपको, केवल वर्ब देखना है, ठीक है, वर्ब फाइंड करना है। सबसे पहले कि वर्ब पर ध्यान देना है कि पैसिव वर्ब कहाँ पर प्रयोग की गई। तो यहाँ पर देखेंगे स्टोल, स्टोल आया है, क्या है ये है वर्ब की सेकेंड फॉर्म, ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस, वर्ब की सेकेंड फॉर्म वर्ब आई हुई है। तो जब पैसिव बनेगा तो क्या होगा, या तो वाज वर आएगा, वाज वर प्लस वर्ब की third form, was were plus verb की थर्ड फॉर्म होगी। तो देख लेते हैं कहाँ पर है, इसमें है वर स्टोलन, सही है, वाज स्टोलन ये भी आया है, गॉट स्टोलन ये नहीं होगा, वर इसमें केवल वर ही है, ठीक, स्टोलन यहाँ पर आया है तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो कौन बच गए, दो ऑप्शन बच गए। अब हम यहाँ पर देखते हैं माई टिकट्स है, ठीक है, नहीं इसमें देखो यहाँ पर my tickets, who stole my tickets, और जब हु वाले सेंटेंस आते हैं तो हम सेंटेंस को बाय होम से शुरू करते हैं। किससे शुरू करते हैं, बाय होम से शुरू करते हैं, डब्ल्यू एच ओ एम ई, ठीक है। तो वैसे तो बाय होम से शुरू होने वाला एक ही सेंटेंस है, तो यही आपका जो है करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा, ठीक है। बाय होम से शुरू करते हैं एक ही सेंटेंस, ठीक है। ज्यादातर आपको वर्ब देखना होता है, वैसे इसमें जो है क्या होगा, बाय होम से शुरू होगा, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट है, इसमें देखेंगे Darshan wished he hadn't went to the theme park in the first place. चलिए इसमें आपको बताना है एरर क्या है। तो इस सेंटेंस में एरर क्या है, बिल्कुल सिंपल से एरर है टेंस, ठीक है, टेंस से संबंधित एरर है इसमें। टेंस का स्ट्रक्चर आपको सभी टेंस के स्ट्रक्चर अच्छे से आने चाहिए, ठीक है। यहाँ पर क्या है, आपको पता होगा पास्ट परफेक्ट टेंस में हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हैड प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म आई, गो की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, जो कि क्या है, गलत है। यहाँ पर गोन होना चाहिए, वेंट के स्थान पर गोन होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर होगा ये वेंट वाला, सेकंड ऑप्शन, ठीक है। ऑप्शन नंबर सेकंड वेंट में है एरर, ठीक है, यहाँ पर होगा गोन। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है, इसको देखेंगे। यहाँ पर spelling error given sentence, identify the option that rectifies, ठीक है, रेक्टिफाई माने तो करेक्ट करना, the underline spelling error given sentence, ठीक है। तो मतलब कि ये वाली जो स्पेलिंग लिखी हुई है इस स्पेलिंग में कुछ कमी है, आपको सही वाली स्पेलिंग इसमें से छांट करके लिखना है। चारों ऑप्शन में से आपको करेक्ट स्पेलिंग इसकी लिखना है, ठीक है। चलिए लिख लेते हैं। Impli, I M P L I, men T A T I, men T A T I O N, implementation, T A T I O N, I M P L I, ठीक है, इम्प्ली, उसके बाद मेंटेशन। तो इसमें जो है आपका कौन सा ऑप्शन होगा, देखिए इसमें जो है impli, I M P L हो, एल ई होना चाहिए, मेंटेशन, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसमें करेक्ट होगा, implement T A T I O N tation, ठीक है। तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सेकंड इसमें जो है आपका करेक्ट होगा। और इम्प्लीमेंटेशन का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करना मतलब लागू करना, ठीक है। तो जो है आप इसको जो है थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, इसको देखेंगे। यहाँ पर आपको एंटोनिम फाइंड करना है, एंटोनिम निकालना है और किसका निकालना है, आपको निकालना है स्टांच वर्ड का। स्टांच जो वर्ड है इसका आपको जो है एंटोनिम फाइंड करना है। चलिए देखते हैं यहाँ पर केयरलेस है, कंफ्यूज्ड है, अनस्टीडी है और रिसोल्यूट है। देखिए स्टांच का मतलब होता है कट्टर होना, एकदम दृढ़ होना, ठीक है, दृढ़ लिख लीजिएगा अच्छे से। दा है, दा में नीचे रा लगा है, ठीक है, उसके बाद दृढ़, ठीक है, तो दृढ़ हो जाएगा, हठी हो जाएगा, जिद्दी, ठीक, कट्टर, ये सब इसका मीनिंग होता है। तो केयरलेस, कंफ्यूज्ड, अनस्टीडी, तो अन एंटोनिम बताना है ना, अनस्टीडी जो है आपका ये हो जाएगा अस्थिर होना, ठीक है, अस्थिर होना। स्टांच माने स्थिर होना, बिल्कुल दृढ़ होना, और अनस्टीडी माने होता है अस्थिर होना। बाकी सभी आसान वर्ड है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इसको देखते हैं। यहाँ पर आपको fill in the blanks question है, चलिए सॉल्व करते हैं। Kiran had a short as a writer, तो यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन है, बिल्कुल मिलते जुलते हैं, ठीक है, होमोनिम्स हैं, ठीक है, मतलब एक ही जैसे लग रहे हैं, तो आपको इसमें से चूज करके बताना है कि यहाँ पर कौन सा हम लोग करेक्ट फिल कर सकते हैं। तो किरण के पास कोई शॉर्ट एज ए राइटर क्या है, केयर्स, केयरर, कैरियर, कैरियर, ठीक है। देखिए केयर्स मतलब होता है केयर करना, ठीक है, किसी की केयर, केयर करना, या फिर कह सकते हो मतलब कि, अ, दुलार, प्यार, प्यार दुलार करना, ठीक है, ये होता है केयर्स, ठीक है। केयर्स माने होता है प्यार दुलार करना, किसी की केयर करना, ठीक है। एडोरेशन, केयरर मतलब देख रेख करने वाला, देखभाल करने वाला, उसको केयरर से बोलेंगे, ठीक। केयर से बना है केयरर और केयर से ही बना है केयरस, ठीक है। और ये है कैरियर और एक ये है कैरियर। इस कैरियर का मतलब होता है वाहक होना, किसी चीज़ का वाहक होना, या फिर साइकिल का जो कैरियर होता है, साइकिल में पीछे जो बैठने के लिए लगा होता है, ठीक है, जिस पे लोग बैठते हैं, तो वो भी कैरियर होता है, इसको भी कैरियर बोलते हैं। तो वाहक या फिर कैरियर होना, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक। कैरियर, कैरियर मतलब व्यवसाय से संबंधित कैरियर बनाना, ठीक है। तो किरण के जो है एक छोटा कैरियर है एज ए राइटर, राइटर के रूप में उसके पास छोटा कैरियर था, ठीक है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसमें जो है करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। इसको देखिए, यहाँ पर आपको सिनोनिम फाइंड करना है। दिए गए जो है वर्ड है अबाउंड, अबाउंड वर्ड आपको सिनोनिम बताना है। तो पहला ऑप्शन अडेक्वेट, सक्सीड, इंक्रीज और फ्लोरिश, ठीक है। तो अबाउंड का जो हो जाएगा, अबाउंड मतलब होता है प्रचुर मात्रा में कोई चीज़ होना, कोई चीज़ प्रचुर मात्रा में होना, अधिकता में होना, ठीक है, किसी चीज़ की अधिकता होना। तो अडेक्वेट माने होता है पर्याप्त होना, सक्सीड माने होता है सफल होना, इंक्रीज माने होता है बढ़ना, और फ्लोरिश माने होता है फलना फूलना, सफल होना, प्रचुर होना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसमें जो है आपका करेक्ट सिनोनिम बनेगा, ठीक है। तो फ्लोरिश, अबाउंड, अबाउंड का क्या हो जाएगा, फ्लोरिश हो जाएगा। बाकी जिन भी चीज़ों की आपको मीनिंग नहीं पता उनको अपनी कॉपी पर नोट करते हुए चलेंगे, वीडियो को पॉज करके मीनिंग लिखते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अडेक्वेट माने होता पर्याप्त, सक्सीड माने सफल होना, इंक्रीज माने बढ़ना कोई चीज़। आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, इसको देखिए यहाँ पर एंटोनिम आपको बताना है इसमें, ठीक है। एंटोनिम है और किसका आपको बताना है, स्पोरियस वर्ड का, ठीक है। जो स्पोरियस वर्ड आपके सामने है इसका आपको बताना है एंटोनिम, ठीक है। तो पूरे सेंटेंस को आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, आप डायरेक्ट वर्ड पर जाइए और ऑप्शन पर जाइए, ठीक है। तो पहला option authentic, next fake, splendid, stolen. तो क्या हो जाएगा, स्पोरियस मतलब होता है नकली, स्पोरियस का मतलब होता है नकली, जाली, ठीक है। ऑथेंटिक माने होता है जेन्युइन, ऑप्शन नंबर वन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक, वास्तविक, ठीक है, नकली नहीं होना, ऑथेंटिक है, प्रमाणिक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। बाकी फेक जो हो जाएगा इसका सिनोनिम बन जाएगा, फेक जो है स्पूरियस का सिनोनिम बन जाएगा। स्प्लेंडिड मतलब होता है अच्छा, ठीक है, और स्टोलन मतलब चुराया हुआ। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन आपके सामने, इसको देखेंगे। यहाँ पर आपको इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड फाइंड करना है। रिलायंस, अपॉर्चुनिटी, अप्रोच, ब्यूरो। तो क्या हो जाएगा, Reliance, R E L I A N C E, Reliance जो है बिल्कुल सही है, ठीक है। और opportunity, O double P O R T U N I T Y, opportunity भी सही है, ठीक है, ये भी सही है। Approach, A double P R O, अच्छा इसमें आर ओ नहीं है, क्यों, इन दोनों के जो है इस स्थान बदल दिया गया, ठीक है। ओ एक स्थान पर होना चाहिए, A double P R O A C H होना चाहिए। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बाकी ब्यूरो लिखा है तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका करेक्ट होगा। तो इस तरीके से आप लोग इनकी स्पेलिंग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है आपके सामने और इसमें आपको वन वर्ड फाइंड करना है, ठीक है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। A person who abandons religion, मतलब ऐसा व्यक्ति जो अपना धर्म त्याग दे उसको क्या बोलते हैं? इगोटिस्ट बोलेंगे, प्रीस्ट बोलेंगे, अथीस्ट बोलेंगे या फिर एपोस्टेट बोलेंगे। देखिए इगोटिस्ट मतलब होता है अहमवादी यानी घमंड करने वाला, प्रीस्ट माने होता है पुजारी, अथीस्ट माने होता है नास्तिक जो ईश्वर को नहीं माने, ठीक है, अथीस्ट होता है। और एपोस्टेट का मतलब होता है धर्म त्यागने वाला। ऑप्शन नंबर फोर इसका जो है करेक्ट हो जाएगा, एपोस्टेट। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाने लगा है, ठीक है, कई बार पूछा गया है, तो इसको आप लोग ध्यान रखें। और इसमें से वैसे सभी पूछे जाते हैं, अथीस्ट भी तो पता नहीं कितनी बार पूछा जा चुका है, ठीक है, इगोटिस्ट भी पूछा जाता है, तो आप लोग सभी मीनिंग अच्छे से ध्यान रखें, कहीं ना कहीं आपकी ये हेल्प करेंगे, ठीक है। तो एपोस्टेट मतलब होता है धर्म त्यागी, ठीक है, धर्म त्याग देने वाला, ठीक, तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, और ये है ईडियम, और इस ईडियम का आपको बताना है meaning. To bell the cat, bell the cat, ठीक है। तो आपने कहानी सुनी होगी बिल्ली के गले में घुंघरू डालने वाली, ठीक है, घंटी लगाने वाली कहानी, ठीक है, तो वही है, वहीं से वाला ईडियम निकल के आया है bell the cat. To feed pets, play with kids, love cats, face risk, ठीक है। तो बेल द कैट का मतलब होता है कोई खतरा मोल लेना, ठीक है, खतरा उठाना, खतरा मोल लेना, फेस रिस्क, फेस रिस्क हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर इसमें करेक्ट होगा, फेस रिस्क, खतरा उठाना, खतरा मोल लेना। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन, इसमें आपको क्या करना है, पैसिव वॉइस आपको फाइंड करना है, ठीक है, पैसिव वॉइस करना है इसमें। तो चलिए देख लेते हैं, सबसे पहले वर्ब पर जाते हैं हम, द लिटिल बॉय कॉल्ड, ठीक है, कॉल्ड आया है यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो हमको क्या ढूंढना है, वाज वर, वाज या वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म हमको फाइंड करना है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पर वाज वर थर्ड की फॉर्म कहाँ है, इज आया है नहीं होगा, हैज आया है ये भी नहीं होगा, वाज, वाज तो आया है लेकिन वाज के बाद यहाँ पर I N G form है तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर फोर आपका इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, बस इतना ही करना होता है पैसिव वॉइस में। सबसे पहले वर्ब देखो, अगर वर्ब दो में सेम मिल जाए तो फिर कुछ और हम लोग कंपेयर कर लेते हैं, बस जो चारों ऑप्शन दिए गए होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, इसमें आपको वन वर्ड बताना है, a person who hates and avoids other people, ठीक है, हर्मिट, परवर्ट और मिसेंथ्रोप, मेसोकिस्ट, ठीक है। देखिए पर्सन हु हेट्स मतलब ऐसा व्यक्ति जो नफरत करता है और मतलब अवॉइड करता है दूसरे लोगों को, मतलब ऐसा व्यक्ति जो मनुष्यों से नफरत करे उसको क्या बोलते हैं, हर्मिट बोलते हैं। हर्मिट माने होता है संन्यासी, साधु, ठीक है। परवर्ट बोलते हैं, परवर्ट का मीनिंग क्या होता है, परवर्ट माने होता है गुमराह आदमी, इसको बोलते हैं गुमराह आदमी। मिजेंथ्रोप, देखिए मिजेन एक रूट वर्ड है, मिस, ठीक है, इसका मतलब होता है हेट करना, मिजेंथ्रोप, ठीक है, यही हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, आदमियों से मनुष्यों से हेट करने वाला, नफरत करने वाला मिजेंथ्रोप, ठीक है। और मेसोकिस्ट का मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है स्वपीड़क, मतलब ऐसा व्यक्ति जो खुद को पीड़ा दे करके खुशी महसूस करे, उसको बोलते हैं मेसोकिस्ट। तो आया है ऑप्शन नंबर चार, तो इसमें जो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, फिल इन द ब्लैंक से, इसको देखते हैं यहाँ पर। देखिए दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज आप लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और मैंने आपको सीपीओ में जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं इंप्रूवमेंट के, common error, one word, idioms, ये सब मैंने आपको करा दिया है। अगर आप आई बी ए सी आई ओ की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आई बी ए सी आई ओ की अगर तैयारी कर रहे हैं तो उसके जो पिछले वर्ष के एग्जाम हुआ था उसके नाइन सेट मैंने आपको सॉल्व करा दिए। नाइन सेट पूरे इंग्लिश के अच्छे से मैंने सॉल्व कराए हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है आई बी ए सी आई ओ की, वहाँ पर जाइए उसको लगाइए। बाकी आई बी वाले में जो भी क्वेश्चन आएंगे वो आपके एस एस सी एग्जाम से ही संबंधित होते हैं, ठीक है, उसी तरह के क्वेश्चन उसमें पूछे जाते हैं। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने के लिए एस एस सी एग्जाम्स के क्वेश्चन लगाते रहें, ठीक है। और उसके लिए हमारे पास प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, common error, sentence improvement, one word, idiom, हर एक तरह की प्लेलिस्ट है। आप लोग एक बार प्लेलिस्ट जरूर विजिट करें, वहां पर आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक। इस क्वेश्चन में आपको एंटोनिम बताना है, ठीक है, एंटोनिम बताना है, इसमें फिल करना है, ठीक। तो जो दिया गया ब्रैकेट में वर्ड है, इस वर्ड के लिए करेक्ट एंटोनिम क्या होगा आपको ये बताना है। चलिए आप लोग इसमें बताइए क्या होगा। तो यहाँ पर जो है, तो पहला है इन्नेट, इन्नेट, इंडेंट और इंसिनुएट और इंक्रीज। देखिए सर्टेल का, कर्टेल या सर्टेल जो भी है, ठीक है, इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है छोटा, ठीक है, छोटा या फिर घटाना या संक्षिप्त करना, छोटा करना, ठीक है, ये होता है, कह सकते हैं घटाना, ठीक है, घटाना, छोटा करना, छोटा करना, ठीक। तो आप लोग लिख लीजिएगा। यहाँ पर आपके पास एंटोनिम निकालना है तो क्या हो जाएगा, आपको दिख रहा है इंक्रीज, इंक्रीज माने होता है बढ़ना, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है फोर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बाकी इंडेंट मतलब होता है मांग करना, किसी चीज की मांग करना, ठीक है, इंडेंट मांग करना, ठीक है। और इंसिनुएट का मतलब होता है इशारा करना, संकेत करना। इंसिनुएट का मतलब होता है इशारा करना, संकेत करना, तो इसको भी आप लोग ध्यान रखें, ठीक है, हिंट बोल देंगे। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, इसको देखेंगे। इसमें आपको एरर फाइंड करना है, ठीक है, select the option that contains an error. तो इसमें आपको एरर बताना है किस पार्ट में एरर है, कहाँ पर। An lion is the most ferocious of all animals, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। आजकल आर्टिकल से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, आर्टिकल से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आर्टिकल वाले क्वेश्चन की आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस करें, ठीक है। मैंने आपको सीपीओ के भी सॉल्व कराए थे, उसमें भी बार बार जो है आर्टिकल के क्वेश्चन पूछे गए हैं और सीजीएल वाले में भी बार बार लगभग हर एक सेट में एक दो क्वेश्चन आ रहे हैं आर्टिकल से, ठीक है। तो आप लोग जो है आर्टिकल अच्छे से पढ़ के जाएं। पढ़ना क्या है, आपको आर्टिकल तो आता है, बस बस आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लाइन के पहले एन आया जो कि गलत है, एन नहीं आएगा, लाइन के पहले हमको ए लगाना होगा, अगर लगाएंगे तो ए लगाएंगे, ठीक है, या फिर दा लगा देंगे, ठीक, दा नहीं आएगा, किसी स्पेसिफिक लाइन की बात नहीं की गई है, यहाँ पर ए आएगा। A lion is the most ferocious of all animal, या फिर कोई आर्टिकल ना लगाओ तब भी काम चल जाएगा, या फिर ए लाइन लगाओगे तब भी काम चल जाएगा, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन में एरर हो जाएगा, ठीक है। एक शेर भी सभी ज़्यादा सभी जानवरों से ज़्यादा खतरनाक होता है और सभी शेर भी जानवरों से ज़्यादा खतरनाक होते हैं, ठीक है। तो चाहे आर्टिकल लगाओ चाहे ना लगाओ, दोनों से काम चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर एन नहीं आएगा। अगर आर्टिकल लगाना ही है तो हम ए लगाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो ये जो है ट्वेंटी क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करा दिए हैं। अब अगला जो है आपका क्लोज टेस्ट है, ठीक है। क्लोज टेस्ट एक बार हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर क्या होना चाहिए। तो मैं आपको थोड़ा फास्ट सॉल्व कराऊंगा, आप लोग वीडियो पॉज करके इसको पूरे को अच्छे से एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद मैं सॉल्व करा रहा हूँ, ठीक है। Global warming is one of the biggest environmental facing the world today. तो ग्लोबल वार्मिंग जो है एक बहुत बड़ा जो है क्या है, इन्वायरमेंटल कोई चीज़ है जिसको कि पूरा वर्ल्ड जो है आज के समय में फेस कर रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, environmental consequences, benefit, challenges, opportunities. तो चैलेंजेस, ठीक है, एनवायरमेंटल चैलेंजेस, ठीक है। तो आपको जो है इसमें चैलेंजेस जो है इसमें आपका करेक्ट होगा, ठीक है। और तो global warming is one of the biggest environmental challenges, ठीक है, एक बहुत बड़ा एनवायरमेंटल चैलेंज है क्या, ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, इसको देखेंगे। उसके बाद है the primary cause of global warming is the of green house gas such as carbon dioxide and methane into the atmosphere. तो जो प्राइमरी मतलब प्रमुख कारण है ग्लोबल वार्मिंग का, वो जो है ग्रीन हाउस गैसेस का क्या है, कंडक्शन, रिफ्लेक्शन और एब्सॉर्प्शन और एमिशन, इमिशन हो जाएगा, निकलना, ठीक है। ग्रीन हाउस गैसों का निकलना जो है सबसे बड़ा प्रमुख कारण होता है ग्लोबल वार्मिंग के लिए, ठीक है। इमिशन मतलब होता है निकलना, एब्सॉर्प्शन मतलब होता है सोखना, ठीक है, सोख लेना, ठीक है। बाकी रिजेक्टन रिजेक्ट से बना, रिजेक्ट से बना है और कंडक्शन संवहन होता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर है 23, इसको देखेंगे। उसके बाद यहाँ तक पढ़ लिया है। The effect of global warming are wide spread and include more frequent and severe weather events. तो the The neutral, positive, negative, negligible. तो क्या हो जाएगा? जो जो ये क्या था, इन्वायरमेंट ग्रीन हाउस, ठीक है, जो ग्रीन हाउस है, ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, जो ग्लोबल वार्मिंग है इसका इफेक्ट है, कैसा इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर बताया गया wide speed and include more frequent severe weather events, rising sea level, the loss of biodiversity, ठीक है। तो ये जो है कैसे जो है कैसा इफेक्ट है, निगेटिव इफेक्ट है, ठीक है, कैसा इफेक्ट है, निगेटिव इफेक्ट है। The negative effect of global warming, ठीक है, निगेटिव जो ग्लोबल वार्मिंग का नकारात्मक प्रभाव है उसके बारे में यहाँ पर बात की गई है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर, इसको देखिए यहाँ पर। उसके बाद हो जाएगा many governments and organisation have implemented, तो बहुत सारे जो है गवर्नमेंट या फिर ऑर्गेनाइजेशन जो है उन्होंने इम्प्लीमेंट किया हुआ है, लागू किया हुआ है। क्या लागू किया है आपको बताना है। To reduce green house gas emission, तो ग्रीन हाउस गैस जो निकलती है उसको मतलब खत्म करने के लिए कोई चीज लागू किया, क्या लागू करेंगे वो लोग, रिस्ट्रिक्शंस, पॉलिसीज और सब्सिडीज और सैंक्शंस, क्या लागू करेंगे, पॉलिसीज, ठीक है। तो उन लोगों ने पॉलिसीज लागू की हुई हैं, तो यहाँ पर जो है आपका पॉलिसीज जो है इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर जो है फोर यानी कि ट्वेंटी फोर में यहाँ पर पॉलिसीज जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है उन लोगों ने पॉलिसीज लागू की हुई हैं इन चीज़ों को ख़त्म करने के लिए, ठीक, घटाने के लिए। आगे बढ़ेंगे लास्ट क्वेश्चन की तरफ। और भाई आप लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को शेयर करें, ठीक है। और चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करेंगे। और जितने भी वीडियोस आ रहे हैं आप लोग उनको लगाते रहिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। आप कोई भी एग्जाम दें, एसएससी का, M T S, C G L, C H S L, C P O, ठीक, कोई भी एग्जाम दें, ए टू जेड सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं ये वीडियो, तो आप इनको अच्छे से लगाते रहिए। However individuals can also play a role in global warming by making small changes to their daily habits, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया है कि मतलब प्रत्येक व्यक्ति, इंडिविजुअल मतलब अलग अलग, can also play a role in, किस चीज़ में रोल कर सकते हैं, एक्सपेंडिंग ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने में, एक्सासर्बेटिंग, ठीक है, सस्टेनिंग रखने में बचा करके, मिटिगेट कम करना। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, मतलब प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक व्यक्ति का जो है अहम रोल है इसको ग्लोबल वार्मिंग को कम करने में, ठीक है, कम करने में, ठीक। तो ऑप्शन नंबर जो है इसमें थर्ड आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था पूरा क्वेश्चन पेपर जो मैंने आपको सॉल्व करा दिया है। बाकी इसी तरह के और वीडियोस के लिए आप लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, all the best.